Income tax return file का टाइम है thirty first July last date है। हर पर्सन अपनी ITR filing के लिए ये जानना चाहता है कि क्या उन्हें ITR फाइल करनी है या नहीं। आज इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ कुछ ऐसे केसेस जहाँ पर Income Tax Return भरना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। जी हाँ, आपको कोई ज़रूरत नहीं है ITR भरने की अगर आप कुछ कंडीशंस को पूरा करते हैं। इस वीडियो में हम समझ रहे हैं। आप देख रहे हैं CA Guru Ji, मैं हूं CA पूजा। स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं कोर्सेज के नाम। ये सभी कोर्सेज हमारे web page C A Guru ji classes dot com पे अवेलेबल हैं या कोर्सेज एंड कॉम्बो कोर्सेज के सेक्शन को आप विजिट कर लें। और यहाँ पे एक और टैब है tax updates का, इसमें हम डेली बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पब्लिश करते हैं, इससे आपकी नॉलेज इंप्रूव हो सकती है। विजिट करें C A Guru ji classes dot com. Discussion करते हैं किन्हें ITR फाइल नहीं करनी है मेरे आर्टिकल के थ्रू। ये आर्टिकल, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिया, आप इसे कभी भी पढ़ सकते हैं। तो हम पहले लॉजिक समझते हैं क्यों किसी पर्सन को गवर्नमेंट एग्जाम्प्ट कर देगी ITR filing के लिए। हमारे पास Income Tax के अंदर एक सेक्शन है, सेक्शन 139 1। जो सेक्शन 139 है ना, ये रिटर्न ऑफ income की बात करता है। इसमें बताया गया है किसे ITR फाइल करनी है और किसे नहीं। यही सेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी में हमें सारी चीज़ें बता दी गई हैं। तो सेक्शन 139 वन जो है हमारा, उसके अंदर लिखा है कि अगर किसी पर्सन की income एग्जाम्पशन लिमिट से कम, एग्जाम्पशन लिमिट से कम है, which is not chargeable to income tax. अगर किसी पर्सन की income during the previous year exceed नहीं करती है maximum amount which is not chargeable to income tax, तो उन्हें ITR भरने की नीड नहीं है। और वो लिमिट ओल्ड रिजीम के अंदर हमारी बनती है two lakh fifty thousand normal person के लिए, सीनियर सिटीजन के लिए बन जाती है three lakh, super senior citizen के लिए बन जाती है फाइव लाख। और नया रिजीम आप ऑप्ट करते हैं तो तीन लाख तक आपको ITR भरने की जरूरत नहीं है। क्लियर हो गया आपको कि अगर आपकी income two lakh fifty thousand तक है तो आपको ITR नहीं भरनी। पर अभी इसी वीडियो को अभी मत छोड़ें, एंड तक देखिए, मैं आपको और भी इंपॉर्टेंट बातें बता रही हूँ कि किस केस में ITR आपको भरनी भी पड़ सकती है, चाहे आपकी income ना भी हो। तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक तो गवर्नमेंट ने ऑफिशियली हमें सेक्शन में लिख के दे रखा है कि एग्जाम्पशन लिमिट से कम अगर आपकी income है तो आपको ITR भरना ज़रूरी नहीं है। अब हम बात करते हैं सीनियर सिटीजन्स की। गवर्नमेंट ने वैसे तो 60 इयर्स एंड अबव के पर्सन्स को सीनियर सिटीजन माना है, पर एक सेक्शन इंट्रोड्यूस है हमारे Income Tax एक्ट के अंदर, सेक्शन 194 पी। इसके अंदर एज क्राइटेरिया 75 इयर्स और मोर है, ठीक है, यानी ये वाले सीनियर सिटीजन जिनकी एज 75 इयर्स और मोर है और जिनकी income इंटरेस्ट प्लस पेंशन से है, उसी बैंक का इंटरेस्ट है जहाँ पे पेंशन आती है, तो उनको खुद ITR भरने की नीड नहीं है। उनके बिहाफ पे ITR भरेगा बैंक। वो बैंक में जमा करेंगे एक डिक्लेरेशन जिसमें वो अपनी income डिक्लेयर कर देंगे, कोई उनकी सेविंग है तो वो डिक्लेयर कर देंगे और बैंक अपने आप उनके बिहाफ पे ITR भरेगा। तो सीनियर सिटीजन जो 75 इयर्स और मोर के हैं उनको गवर्नमेंट ने एग्जाम कर रखा है कि उन्हें ITR भरने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है।
अब आप कहेंगे, कुछ पर्सन्स बोलेंगे ये चीज़ें तो हमें ऑलरेडी पता थी, वेरी गुड। उनके लिए बताना चाहूँगी कि 5 जुलाई 2024 से income tax यूटिलिटी अपडेट हुई। इसने बोला नए रिजीम के अंदर, New रिजीम अगर आप ऑप्ट करते हैं तो आप अपनी इनकम को दो तरह से देखो, नॉर्मल रेट की इनकम और स्पेशल रेट की इनकम। यानी कि जिन पर स्लैब रेट एप्लीकेबल है वो नॉर्मल रेट की इनकम है, और जिन पर स्पेशल रेट एप्लीकेबल है Tax के वो स्पेशल रेट ऑफ इनकम है। जैसे हमारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो गया, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हमारा triple one capital A section वाला दूसरा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन यहाँ पे आएगा, other than triple one A वाला कैपिटल गेन नॉर्मल रेट उस पर स्लैब रेट लगता है तो वो यहाँ पे आएगा। और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन तो फिर चाहे हमारा 112 का है या 112 कैपिटल ए का है। साथ ही हमारी lottery, betting, gambling, online gaming, winning की इनकम या फिर वीडीए, डिजिटल क्रिप्टो करेंसी की इनकम, ये सारी स्पेशल रेट के अंदर आती है। तो 5 जुलाई से नए रिजीम में चेंज हुआ कि नए नॉर्मल रेट में अगर आपको रिबेट लेनी है तो वो तो अलाउ हो जाएगी आपकी 7 लाख तक की इनकम पे, पर अगर आपकी नॉर्मल इनकम के साथ ये स्पेशल इनकम भी है तो इन इनकम्स पर आपको रिबेट नहीं मिलेगी। ये चेंज ITR यूटिलिटी में हुआ। जब इतना डिफ्रेंसिएशन कर ही दिया तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि अगर किसी पर्सन की स्पेशल रेट ऑफ इनकम है ये वाली लॉटरी, ऑनलाइन गेमिंग, वीडीए, तो उनको वैसे भी एग्जाम्पशन लिमिट का कोई बेनिफिट नहीं मिलता है, चाहे सिर्फ इन्हीं केसेस से इनकम है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं ऑनलाइन गेमिंग खेलते हैं और उनको कई बार विनिंग हो जाती है तो वो यही पूछते हैं कि क्या हमें ITR भरनी है, और ऑनलाइन गेमिंग के टाइम पर उनका TDS डिडक्ट हो गया तो वो कहते हैं कि हमें तो ये वापस लेना है। वापस कैसे मिलेगा? ना ही आपको एग्जाम्पशन लिमिट का बेनिफिट मिलता, ना रिबेट का बेनिफिट मिल रहा है, ठीक है, ना ही आपको डिडक्शंस अलाउ हो रही है। आप, आपका जो 30% का Tax है उस पर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस और देना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसी इनकम्स के केस में जो स्पेशल रेट की इनकम है ना, तो ये मानिए आप ITR ज़रूर भरना। और आजकल आपकी ये सारी इनकम आपके एआईएस में रिपोर्ट होती हैं। कई, कई पर्सन्स के केस में तो मेरे पास ऐसे कमेंट्स आते रहते हैं कि हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ की हमारी इनकम भी इसमें रिपोर्ट हो रही है, तो क्या अब हम ITR भरें, ठीक है। तो आप डिफ्रेंसिएशन कर लीजिए normal rate of income and special rate of income. अब आप देख लीजिए कि आपकी कौन सी ऐसी इनकम है जिसपे स्पेशल रेट में Tax लगता है, ना उस पर एग्जाम्पशन मिलती है, ना उसमें आपको रिबेट मिलती है, ना उसमें आपको डिडक्शंस मिलती हैं, तो आप ITR ज़रूर भरना। फिर ये मत मानना कि टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक आपकी एग्जाम्प्ट है इनकम, तो ITR भरने की नीड ही नहीं है, आप ITR ज़रूर भरना।
नॉर्मल रेट ऑफ income के केस में अगर आपकी income two lakh fifty thousand तक है तो आप ITR को स्किप भी कर सकते हैं, पर स्किप क्यों करना जब ITR भरना इतना ईजी है। उसकी वीडियोस हमारे चैनल पे लगातार आ रही हैं। अभी मैंने ये वीडियो डाली थी नील ITR filing, आप खुद अपने आप घर बैठे बैठे इस वीडियो को देख के ITR फाइल कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दिया। तो क्लियर हो गया आपको कि कब ITR भरनी है और कब नहीं भरनी है। टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से कम अगर आपकी पूरे साल की income है, जैसे कई पर्सन कैश सैलरी पे काम करते हैं, पंद्रह हज़ार रुपये महीना सैलरी है, तो पूरे साल की एक लाख अस्सी हज़ार की income बनी, वो पर्सन चाहे तो ITR को स्किप भी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि ज़ीरो income होने पर, ज़ीरो income, income है ही नहीं आपकी, फिर भी आपके लिए ITR मैंडेटरी है फाइल करना। ये केसेस मैंने यहाँ लिख दिए हैं, मैं आपको फटाफट बता देती हूँ। आपका पूरे साल का इलेक्ट्रिसिटी बिल, बिजली बिल तो सभी का आता है, आप अपने आप भरते हो बिजली बिल, ये है पूरे साल का एक लाख से ज़्यादा। आपने फॉरेन ट्रिप किया, फॉरेन ट्रैवल आपको पसंद है, आप चले गए फॉरेन में घूमने, दो लाख या उससे ज़्यादा का खर्चा किया, फिर चाहे आप खुद गए या किसी और के लिए आपने ये पेमेंट करी है, तो भी आपको ITR भरनी है। आप अपना बैंक अकाउंट उठाइए, उसमें डिपॉजिट देखिए, आपका सेविंग बैंक अकाउंट है, उसमें डिपॉजिट्स देखिए, आपने पचास लाख से ज़्यादा कर रखी हैं तो। आजकल बच्चे यूपीआई यूज़ करते हैं, यूपीआई में मिलते हैं कैशबैक एंड रिवॉर्ड्स, उनकी वजह से वो ज़्यादा से ज़्यादा यूपीआई ट्रांजैक्शंस करने की कोशिश करते हैं। कई बार उनके सेविंग Accounts में ये लिमिट इन लिमिट से एक्सीड कर जाती हैं, तो उनको पता ही नहीं होता कि उनको अब ITR भरनी है। ठीक है, यूपीआई बहुत ज़्यादा आजकल यूज़ करने करा जाता है, सभी पर्सन यूपीआई मोड से पेमेंट करना पसंद करते हैं। करंट अकाउंट में लिमिट देखो, करंट अकाउंट ओपन करा रखा है अगर आपने बैंक में, तो एक करोड़ से ज़्यादा की अगर डिपॉजिट्स हो गए हैं तो ITR भरना मैंडेटरी है। अगर आपने कभी ट्राई करा था कि हम बिजनेस कर लेते हैं, बिजनेस की आपकी टर्नओवर सिक्सटी लाख है, उससे एक्सीड हुई थी, टर्नओवर वर्ड है, प्रॉफिट नहीं है, तो आपको ITR भरना है, वेदर आपका प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, इट डजेंट मैटर, ये एक्ट के अंदर लिखी हुई हैं चीज़ें। देन अगर आपने प्रोफेशन किया कोई और उसकी रिसीट्स आपकी पूरे साल की दस लाख या उससे ज़्यादा है तो ITR भरनी मैंडेटरी है। अगर आपकी कोई फॉरेन रिसीट्स हैं, फॉरेन एसेट्स हैं आपके पास, तो भी ITR भरना मैंडेटरी है। आपका किसी ने TDS डिडक्ट कर लिया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा है तो ITR ज़रूर भरो। और सीनियर सिटीज़न के लिए ये लिमिट पचास हज़ार है। मैं तो ये कहती हूँ इस लिमिट को कभी देखो ही मत, अगर आपका TDS कटा है तो ITR ज़रूर भरो, इससे आपको बेनिफिट ही मिलेगा। अगर आपकी income ही नहीं होगी पर किसी ने आपका TDS काट लिया तो पूरा रिफंड मिल जाएगा। अब मैं आपको Income Tax पोर्टल पे ले आई हूँ, आप भी इसको ओपन कर लो अपने पास फटाफट। मैं जो प्रोसेस बता रही हूँ उसको करके देखो, आपको हो सकता है बेनिफिट मिल जाए। अगर आपको बेनिफिट मिले तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये वेबसाइट है income tax dot G O V dot in. अगर आप इस पर रजिस्टर नहीं हो तो अपने पैन के थ्रू यहाँ रजिस्टर कर लो फटाफट और फिर लॉगिन कर लो।
लॉगिन हो जाएगा आपके पैन और आधार के थ्रू। तो मैं लॉगिन कर लेती हूँ। यहाँ आपको एक टैब दिख रहा है, आपका डैशबोर्ड आ गया है, ई फाइल का टैब दिख रहा है। इसमें Income Tax Return में एक टैब दिख रहा है व्यू फॉर्म 26 AS। इस पर क्लिक करके अपना 26 AS check कर लो, कंफर्म कर दो, ये मैसेज आ रहा था, I agree करके प्रोसीड कर दो, व्यू Tax क्रेडिट पे क्लिक कर दो। असेसमेंट ईयर अभी सिलेक्ट करो 24-25। अभी इसकी बात कर रही हूँ मैं, आगे फ्यूचर के लिए आपका ये असेसमेंट ईयर बदल जाता है according to the financial year. View and download पे HTML select करके व्यू एंड डाउनलोड कर लो। नीचे स्क्रॉल करो, चेक करो कोई TDS तो नहीं कटा हुआ है आपका। इस केस में देखिए 29,758 की इनकम है, उसमें 2976 का सिक्स का बैंक ने, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने TDS काटा हुआ है। Then union bank of India ने एक और ट्रांजैक्शन रिपोर्ट कर रखी है। तो कई बार सिर्फ इतनी सी इनकम होती है आपकी और TDS कटा होता है, ये पूरा का पूरा रिफंड मिल जाएगा आपको। ठीक है, पूरा AIS अपना अच्छे से चेक करो, कोई TCS है, कोई आपने प्रॉपर्टी सेल करी थी बायर ने डिडक्ट कर लिया, या फिर TCS आपने व्हीकल परचेज करी, आपने खुद Tax जमा कराई, सभी चीज़ें आपको यहाँ दिखेंगी। कर लिया आपने ये डॉक्यूमेंट अपना चेक। फिर से आइए Income Tax पोर्टल पे, AIS की ऑप्शन दिख रही है, क्लिक कर लो, मैसेज है, प्रोसीड कर दो। आपको यहाँ पे डाउनलोड करने की ऑप्शन दिख रही है आपका AIS TS, यहीं से डाउनलोड कर लो, नहीं तो यहाँ भी ऑप्शन है AIS की, इस पर क्लिक करो। यहाँ पे आपको दो दिख रही है टैब, TIS देखने की और AIS। यहाँ पे आपकी समरी फॉर्म में इनकम आ जाएगी, यहाँ पे एक्सपेंडेड फॉर्म में आ जाएगी। तो जो मर्जी आप चेक कर लो, मैं इस पर क्लिक कर लेती हूँ। क्लिक किया मैंने, देखिए यहाँ पे TDS TCS की इन्फॉर्मेशन का टैब अलग आ रहा है, SFT इन्फॉर्मेशन का अलग आ रहा है। आप भी चेक करो, क्या पता आपके अगेंस्ट SFT ट्रांजैक्शंस आ रही हो। पेमेंट ऑफ टैक्सेस चेक कर लो, demand and refund, other information, ये डिटेल में थी टैब। IS पे क्लिक करा तो देखिए आपकी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आ जाती है इनकम की, सेविंग बैंक का आ रहा है, जैसे डिपॉजिट का आ रहा है, आपके अगेंस्ट जो भी इनकम रिपोर्ट हुई है वो सब आपको यहाँ दिखेंगी। बहुत सारे पर्सन तो अवेयर ही नहीं होते, छोटी मोटी कोई ट्रांजैक्शन कर चुके होते हैं, भूले बैठे होते हैं कि हमने ऐसी कोई ट्रांजैक्शन करी भी थी। तो अपना AIS चेक कर लो, ट्रांजैक्शन आ रही है, थॉरली चेक करो। अगर ITR भरने के लिए लाइबल हो तो ITR को अभी फाइल करो, बिल्कुल भी मिस मत करना। स्पेशल रेट ऑफ इनकम के केस में आप ITR 1 फाइल नहीं कर सकते, फिर आपको ITR 2 या 3 चूज़ करनी पड़ती है, इस बात का ध्यान रखना। ITR filing की वीडियोस मेरे चैनल पर है, इसीलिए इस चैनल पेज को सब्सक्राइब कर लो, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है। फिर यहाँ वीडियो सेक्शन में आओ, आपके लिए जो भी वीडियो रिलेवेंट लगे, जैसे नील ITR की वीडियो ये है, देन मैंने जो रिबेट अब हमें नहीं मिल रही उसकी वीडियो डाली थी, ठीक है। इसके अलावा Income Tax से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी मेरे चैनल पे आ चुके हैं। ITR 1 2 3 4 filing की वीडियोस भी है, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे रही हूँ, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी ढूंढने में। तो आपके लिए जो भी वीडियो रिलेवेंट लगे उसको पिक करके ज़रूर देखें। अगर इस वीडियो से हेल्प मिले तो मुझे ज़रूर बताना। Thank you so much. Free है
CA Guru ji classes dot com पे यहाँ पे हमारे कोर्सेज़ के लिए जाइए, कोर्सेज सेक्शन में यहाँ आपको कोर्स दिख रहे हैं trademark registration, income tax ITR and TDS, GST course, automation of balance sheet, TDS and TCS का course, accounting with Tally Prime, company registration and then आपको लगेगा कि कुछ कोर्सेज के नाम यहाँ रिपीट हो रहे हैं। एक्चुअली जो थंबनेल येलो कलर में है वो लिमिटेड वैलिडिटी के कोर्सेज हैं और जो ब्लैक कलर के ये थंबनेल हैं ये लाइफ टाइम वैलिडिटी के कोर्सेज हैं। कोर्सेज में कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ वैलिडिटी में डिफरेंस है। जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्टेड हैं उस पर क्लिक करें। जैसे आपको ये कोर्स बाय करना है, यहाँ आने के बाद सबसे पहला काम करें कि यहाँ पे अबाउट द कोर्स दिया है, शो मोर करें और इस कोर्स के बारे में आराम से पढ़ें। 10-15 मिनट आराम से यहाँ स्पेंड करें और जब आपको लगे कि ये कोर्स आपकी नीड को सेटिस्फाई कर रहा है तो बस ऐड टू कार्ट कर दें। ऐड टू कार्ट करते ही आपसे कुछ बेसिक इन्फो आपकी पूछी जाएंगी और आपका यहीं से यूज़र नेम एंड पासवर्ड भी क्रिएट हो जाएगा, जिसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन करके ही कोर्स को देख पाएंगे। तो बहुत ही ईजी है हमारे कोर्सेज में एनरोल करना और यहाँ पे कॉम्बो कोर्सेज का भी सेक्शन है। तो अगर आपको लगे कि मुझे तो gst भी सीखना है, Income Tax भी सीखना है, ITR भी सीखना है, तो आपके लिए हमारे कॉम्बो कोर्सेज अवेलेबल है। तो ca guruji classes dot com पर आए और हमारे कोर्सेज का बेनिफिट लें। किसी भी तरह की क्वेरी के लिए कॉन्टैक्ट का टैब है, आप टीम के साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching.